दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ ऐसे तीन शेयर्स जो आप इस समय खरीद सकते हो। उनमें से दो बहुत ही बढ़िया लेवल पर आ गए हैं। फॉर अ वेरी लॉन्ग टर्म आपको इसमें इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए, ये सब कुछ आप जानेंगे। और जो तीसरा शेयर है वो तो एक ज़बरदस्त ग्रोथ वाली कंपनी है और लो रिस्क भी है। क्यों, कैसे, इस सब के बारे में बहुत ही डिटेल में जानेंगे। तो इस वीडियो में जो हमारा सबसे पहला शेयर है वो है डी मार्ट। दोस्तों, डी मार्ट ये एक ऐसा रिटेल प्लेयर है जो बाकी रिटेल प्लेयर्स के कंपैरिजन में काफ़ी डोमिनेंट है उनके सिंपल मगर ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी की वजह से। क्यों? कभी आपने डी मार्ट के स्टोर में विजिट किया है? किया है तो आपने नोटिस किया होगा कि हमेशा डी मार्ट में भीड़ जमी रहती है। दोस्तों, ये इनके ज़बरदस्त डिस्काउंट्स की वजह से है। डी मार्ट बाकी रिटेल प्लेयर्स के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा डिस्काउंट दे पाता है और इसी डिस्काउंट की वजह से इसमें हमेशा भीड़ जमी रहती है। मगर ये सबसे ज़्यादा डिस्काउंट किस तरह से दे पाता है, चलिए इसे जानते हैं। दोस्तों, इसका राज छुपा हुआ एक सिंपल सी टर्म इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में। अब ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हो इसे बिल्कुल भी आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल शब्दों में मैं आपको बता दूं, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो आपको ये बताता है कि उस कंपनी के जो इन्वेंट्री के शेल्फ में जो आइटम्स है वो कितने तेज़ी से रिप्लेस होते हैं, यानी कि 12 महीनों में कितने बार रिप्लेस होते हैं, 4 बार, 5 बार, 12 बार, 14 बार। तो इसी के हिसाब से पता चलता है कि कौन सी कंपनी सबसे तेजी से अपना माल बेच पाती है। अब डीमार्ट की बात करें तो डीमार्ट एक ऐसी कंपनी है जिसका इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो बहुत ज़्यादा है अगर आप बाकी सारी रिटेल प्राइस से कंपेयर करोगे। मगर इसका क्या फ़ायदा है दोस्तों? इसका ये फ़ायदा है कि क्योंकि बहुत तेज़ी से इनका माल बेचा जाता है तो इनके पास बार्गेनिंग पावर भी बहुत ज़्यादा होती है। यानी अगर आप बाकी सारे रिटेल स्टोर्स या फिर इवन किराना स्टोर्स के ओनर से कंपेयर करोगे तो ये डीलर्स से काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट ले पाते हैं। अब दोस्तों, ये जो डिस्काउंट इन्हें डीलर से मिलता है वही वो पास ऑन करते हैं अपनी कस्टमर्स को। अब ये कस्टमर्स को पास ऑन करते हैं, इसीलिए कस्टमर्स को ज़्यादा से ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। क्योंकि कस्टमर्स को बहुत ज़्यादा डिस्काउंट डीमार्ट में मिलता है, इसीलिए भीड़ इसमें जमी रहती है। इस सिंपल से इक्वेशन की वजह से डीमार्ट में हमेशा ज़्यादा डिस्काउंट यानी ज़्यादा भीड़ जमी रहती है और यही ब्रिलियंट मॉडल डीमार्ट फॉलो करता है। उसी की वजह से डीमार्ट बन गई है एक one of the fastest growing company. अब दोस्तों, क्योंकि डीमार्ट एक फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है, इसी की वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं और अपना वैल्यूएशन उसी के चक्कर में बहुत ज़्यादा हो गया है डीमार्ट का, क्योंकि लोग एंटिसिपेट करते हैं कि ऐसी ही ग्रोथ इसमें बनी रहने वाली है और इसी की वजह से इस समय सब लोग कह रहे हैं कि डीमार्ट काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है। अब दोस्तों, ओवर वैल्यूएशन तो एक बात हो गई, मगर इसके अलावा इस समय डीमार्ट के पास एक बहुत ही ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी ये भी है कि इनका जो लीज एक्सपेंस है वो सबसे लीस्ट है बाकी रिटेल स्टोर्स के कंपैरिजन में। अब इसका इसे बहुत अच्छा फायदा होता है क्योंकि इनके एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं, इन टर्न इनका प्रॉफिट बढ़ता है। मगर उसके बावजूद इस समय डीमार्ट का शेयर लगभग 20% डाउन है अपने ऑल टाइम हाई से। मगर रेवेन्यू की हम अगर बात करें तो इनका रेवेन्यू तीन हिस्सों में बांटा जा सकता है। एक है फूड्स, दूसरा है नॉन फूड्स और तीसरा है जनरल मर्चेंडाइज और अपैरल। अब इनका जो फूड्स का सेगमेंट है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से बढ़ रहा है, मगर इनका जो नॉन फूड्स और अपैरल का सेगमेंट है वो घट रहा है। इन स्पाइट की कोविड की वेव नहीं आई थी, इतनी ज़्यादा हिट नहीं हुई थी क्वार्टर थ्री में, उसके बावजूद भी ये जो दो पैरामीटर्स है वो घट गए हैं। और दोस्तों इस समय की हम अगर बात करें तो कोरोना वायरस की थर्ड वेव हिट हुई है और लोग ये एंटिसिपेट कर रहे हैं कि कोरोना वायरस की फर्स्ट वेव के जैसा ही थर्ड वेव में भी डी मार्ट का नुकसान हो सकता है और इसी के वजह से इस समय भारी मात्रा में सेलिंग हमें डी मार्ट में देखने को मिलती है। अब दोस्तों वैल्यूएशंस के लिए अगर हम डी मार्ट का शेयर देखेंगे तो इसका पी देखिए, जब ये ऑल टाइम हाई पर था तब ये 313 पर था, मगर इस समय अगर आप डी मार्ट का पीई देखोगे तो ये 183 पर है। और अगर हम मीडियन की बात करें तो ये 138 पर है। मगर दोस्तों अगर आपको इस समय लग रहा है कि अभी भी शेयर बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड है तो आप इसे मीडियन पर भी खरीद सकते हो। मीडियन पे खरीदना यानी कि अगर आप मीडियन पीई और ईपीएस को मल्टीप्लाई कर दोगे तो जो प्राइस आती है वो है 3165 रुपीस। अब दोस्तों ये तो हो गई मीडियन पीई की प्राइस, मगर मुझे ऐसे लगता है कि उस प्राइस आने तक आपको क्यों वेट करना है, क्योंकि वहां तक प्राइस आएगी भी नहीं और वहां से ही शेयर रिवर्ट कर सकता है। इससे अच्छी ये स्ट्रैटेजी हो सकती है कि आप बाय ऑन डिप्स करते जाओ। इसके वजह से आपकी जो एवरेज प्राइस है वो वैसे भी बहुत कम होगी और आपको ये डर भी नहीं रहेगा कि आपका मौका छूट गया है। और दोस्तों इन्हीं सारी रीजंस की वजह से और ये क्योंकि एक one of the fastest growing company है, आपको डी मार्ट में इन्वेस्ट ज़रूर करना चाहिए। मगर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो हमें एक लाइक देना बिल्कुल भी मत भूलिए। चलिए अब दोस्तों बात करते हैं हमारे दूसरे शेयर की, जो है H D F C bank. सबसे पहले तो बैंकिंग का बिजनेस समझ लेते हैं। सिंपल शब्दों में दोस्तों, एक हाथ से पैसे लो और दूसरे हाथ से पैसे दो, और बीच में जो 2 से 4% का इंटरेस्ट है वो बैंक का इनकम होता है। इसे ही कहते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम। और H D F C bank का नेट इंटरेस्ट इनकम बढ़ गया है 13% से। वही दोस्तों अगर हम इनका अदर इनकम देखेंगे तो ये बढ़ गया है 12% से। अब दोस्तों एक्सपेंसेस वगैरह सब माइनस करके जो नेट प्रॉफिट रह जाता है वो बढ़ गया है 18% से। अब दोस्तों जो पैसे वो हम लोगों से लेते हैं डिपॉजिट्स के तौर पर, ये बढ़ गया है 13.8% से। और इनका जो कासा यानी करंट अकाउंट सेविंग्स अकाउंट है ये है इस समय 47% पर। अब दोस्तों बैंक का जो मेन बिजनेस है लोन देना यानी कि एडवांसेस, ये बढ़ गया है 16.5% से। अब दोस्तों बैंक्स तो लोन्स देते हैं मगर रिकवरी भी तो उतनी ही इम्पोर्टेंट है, यानी कि एनपीएस।
नॉन परफॉर्मिंग एसेट देखना बहुत ज़रूरी है और इस बार HDFC बैंक का एनपीए घट गया है। नेट एनपीए इनका 3 बीपीएस से घट के अब इस समय 0.37% पर है, जो अगर आप इनकी इंडस्ट्री के पीयर्स से कंपेयर करोगे तो लोवेस्ट है। अब दोस्तों इतना अच्छा ग्रोथ मगर इतने कम नेट एनपीएस होने के बावजूद अगर आप इनका रेवेन्यू ग्रोथ देखोगे पिछले 10 सालों का, तो एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हो कि एक भी बार इनका रेवेन्यू ग्रोथ नेगेटिव नहीं गया है पिछले साल के कंपैरिजन में। रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट भी तो बढ़ना चाहिए और ये भी कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। एक भी साल आप ऐसा पॉइंट नहीं करोगे जहां पर ये डिक्लाइन हुआ है। यानी कि दोस्तों सिंपल शब्दों में HDFC बैंक एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, ऐसा हम ज़रूर कह सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको बैंकिंग में INVEST करना है तो सबसे कम रिस्क उस बैंक में INVEST करने की है जिनका नेट एनपीए सबसे कम है। अगर आप बाकी इनके पीयर्स के बैंकिंग से कंपेयर करोगे तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि HDFC बैंक का नेट एनपीए सबसे कम 0.37 है, जो अपने आप में ही एक बहुत ही बढ़िया बात है। वही दोस्तों वैल्यूएशंस की बात करें तो इस समय इनके वैल्यूएशंस काफी फेयर है। क्वालिटी की बात करें तो एक्सेलेंट क्वालिटी है, मगर टेक्निकली अगर आप देखोगे तो इस समय शेयर थोड़ा सा बेरिश मोड में चल रहा है। मगर दोस्तों यही तो मौका होता है ऐसे बढ़िया शेयर्स को लेने के लिए।